गर्मा गर्म वीडियो में आपका स्वागत है। होपफुली ये वीडियो देख के आप travel करने लग जाओगे। काफ़ी लोगों ने ये पूछा कि मैं आपकी तरह travel कैसे कर सकती हूँ या इसमें करियर है क्या। तो I would like to tell everyone, आप टिकट बुक करो और एक ट्रिप पे जाके आओ। Not necessary कि आप कहीं बाहर जाए, देश के बाहर जाए, स्टेट के बाहर जाए। आपके यहाँ भी पहाड़ है, जा सकते हैं। जैसे मैं पूना में रहती हूँ, लोग बॉम्बे में रहते हैं, तो वो लोग ट्रेन लेके लोनावला जाते हैं, करसत जाते हैं, वहाँ से ट्रैक करके वापस आ जाते हैं। तो आपको उस चीज़ में जैसे ही दिलचस्पी आ जाएगी, you will figure out ways कि आपको ही पता चलेगा कि क्या क्या ऑप्शन है आपके सामने। को हर रोज़ ऑफिस जाना नहीं पड़ता, उनको डिजिटल नोमैड कहते हैं, वर्क फ्रॉम होम। तो ऐसी भी कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ है जहाँ पे आप volunteer कर सकते हो, अपना टाइम दे सकते हो दिन का तीन चार घंटे, और उसके बदले में वो आपको food और अकोमोडेशन देते हैं। ये Himachal Pradesh, Uttarakhand, north east, even कई गोवा के हॉस्टल्स में है, साउथ के हॉस्टल्स में है। तो ऐसे काफ़ी सारे अपॉर्चुनिटीज़ भी है वॉलंटियरिंग के कि आप उनको Uh, मतलब प्रॉपर्टी की देखभाल करना या फिर गार्डनिंग में हेल्प करना, ऐसी चीज़ें हर रोज़ करके अपना stay और food आप कवर कर सकते हो। अगर आपके पास सोशल मीडिया के स्किल्स है तो तो बेस्ट, क्योंकि मैं मीडिया में हूँ, मैं वीडियो फ़ोटोज़ शूट कर सकती हूँ, मैं कंपनीज़ को रील बना के देती हूँ, तो वो सारी चीज़ें मेरे लिए काफ़ी बेनिफिशियल रही है। और इसीलिए मैं अभी हिमाचल में काफ़ी जगहों पे फ्री में रह सकती हूँ, वो लोग food भी देते हैं। In return I have to either give them a blog post या फिर उनका सोशल मीडिया ग्रोथ करना होता है, रील्स बनाने होते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं करती हूँ। आप देख लो आपके पास कौन से कौन से स्किल्स है और आप कैसे यूटिलाइज़ कर सकते हो। I am always there to help you. आप बताओ आपको और क्या क्या प्रॉब्लम्स है, मतलब क्या क्या जानकारी चाहिए, एंड uh, मैं उसके बारे में भी वीडियो बना सकती हूँ। मैं adventure फील्ड में अब मोर देन बारह साल से हूँ, तो मेरे पास काफ़ी सारे सर्टिफिकेशंस है जो यहाँ पे काम करने के लिए लगते हैं, अब्रॉड काम करने के लिए लगता है। मैंने यूएस, हांगकांग, यूएई काफ़ी देशों में काम भी किया है। तो आप धीरे धीरे अपना रेज्यूमे बढ़ाते जा सकते हैं। india में काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पे आप ये ट्रेनिंग ले सकते हैं, गवर्नमेंट उनको सब्सिडी भी देती है, तो इसीलिए ये काफ़ी अफोर्डेबल हो जाते हैं सारे कोर्सेज। ट्वेंटी एट डेज़ के रहते हैं। Best course Nehru institute of mountaineering में होता है, या अरुणाचल प्रदेश में नीमास करके है, वो भी काफ़ी अच्छा है। मनाली में एक इंस्टीट्यूट है। तो ये सारी चीज़ें आप गूगल कर लो, आपको मिल जाएंगी। जैसे ही आपके पास सर्टिफिकेशन है, आपको रियलाइज़ होगा कि आपको क्या इंटरेस्ट है। माउंटेनियरिंग ही हर किसी का इंटरेस्ट नहीं होता, बहुत लोगों को सिर्फ रॉक क्लाइंबिंग पसंद है, या लोगों को, काफ़ी लोगों को सिर्फ एज अ रिक्रिएशन, मतलब घूमने के लिए उनको जाना है। तो आप जैसे जैसे ये करते जाओगे आपको रियलाइज़ होते जाएगा कि आपको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है। मैं कोविड के बाद स्की करने लगी, इतने साल तक तो मुझे स्की के बारे में भी कुछ पता नहीं था। तो यस, आप स्टार्ट करो travel इसी हफ्ते, बताओ आप कहाँ जा रहे हो और कमेंट सेक्शन में uh, और भी बताओ कि आपको और किन चीज़ों के बारे में जानकारी चाहिए। I will be happy to make a video. मेरे काफ़ी एडवेंचर के बारे में वीडियो भी आ रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लोगों के साथ भी ये शेयर कीजिए।